नरुहित आहार विहार सेवी समेक्षकारी विशये स्वसप्तह दाता समह सत्य परहशमावाँ आप्तोप सेवी चभवत्य रोगः मतिर्वचह कर्म सुखानु बंधी सत्वं विधेयं विशदाच बुद्धिही ज्यानं तपह तत्परताच योगे यस्यास्तितं नानुतपंति रोगाः योगेन चित्तस्य पदेन वाचाम मलं शरीर स्यच बैद केन योपाकरोतं प्रवरं मुनीना पतन जलिम् प्राण जलिरानतो स्मी पतन जलिम् प्राण जलिरानतो स्मी हमारे जीवन में जितने भी पदार्थों का जितने भी वस्तों का हम प्रयोग करते हैं खाद्य अन्न की रूप में या जो भी हम ग्रहन करते हैं ये उचित मात्रा में और सही धंग से हम प्रयोग करें तो नश्शित रूप से वह हमारे लिए आवशदी है आवशदी गोणों से भरपूर है हर पदार्थ आवशदा है उन पदार्थों को आवशदी की रूप में सही रूप में प्रयोग करने की तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं जो बहुत ही प्रसिद्ध है हमारे देश के अंदर और जिस तरह से ये हमारा देश क्रिशी प्रधान देश हैं यहां पर क्रिशी का कारिय बहुत ही महत्पूर्ण है उसमें जो किसानों के द्वारा उगाए जाता है उन पदार्थों में यह भी एक प्रामुख वस्तु है जिसको हम बोलते हैं सरसों हलाकि हमारे देश के वो लोग जो बहुत सारे जिनकी प्रिश्ट भूमी ग्रामिड भूमी से हैं वह लोग तो जानते हैं पर बहुत थोड़े लोग हैं जिनको शायद यहां न पता हो कि सरसों कैसा होता है और किस तरह सी ये पैदा होती है इसकी गौरब भी है इस रूप में क्योंकि इसके पीछे हजारों नहीं लाखों किसानों की आजीविका का यह साधन है तो लाखों लोग इस सरसों के तेल का प्रियोग करके भोजन में मालिस में वो अपने जीवन का निर्वहन करते हैं और वो अपने जीवन को सुन्दर, स्वस्त और सुडोल बनाते हैं इसलिए यह सुप्रसिद्ध पौधा है सरसों का मस्टर्ड प्लांट के नाम से इसको हम जानते हैं तो यह पौधा जो मस्टर्ड का पौधा है यह सरसों इन सब नामों से पूरे देश में इसको जाना जाता है तो यह बहुत ही बहुत ही अच्छा है यह सरसों का यह पौधा क्योंकि इस पौधे को हमने भोजन की रूप में खाद्यान की रूप में तो जाना है खाद्यान की रूप में तो हम इसको प्रयोग करते ही हैं सरसों के तेल का परन्तु आज हम कुछ इसके आउशदिये गोणों के संद्रव में सरसों का यह पाउधा ना सिर्फ एक भोजन का अंग है अपितु यह पाउधा एक आउशधिये गोणों से भरपूर है आज हम जानेंगे इस बात को सरसों का साग आपने सुना होगा बिशस करके पंचाब हरियाना राजिस्थान गुजरात आदी में भी बहुत ही खाया जाता है पूरे देश में सरसों की यह पत्तियां जब थोड़ी कॉमल होती है तो इन पत्तियों को तोड़ करके या इसके कॉमल भाग को डंठल सही जैसे आप देख रहे हैं यह डंठल यह जैसे कॉमल है तो इसको मल डंठलों को तोड़ करके इसका साग बनाया जाता है उसको हम जानते हैं सरसों का साग और सरदी में सरसों का साग और मक्की की रोटी यहां बहुत ही सुपरसिद्ध भोशन है उत्तर भारत में विशेश करके तो देशबासियों को इस बात के लिए जागरुख भी करना चाहता हूं और उनको आवान भी करना चाहता हूं कि सरसों का साग बहुत ही लाबकारी है परन्तु जिस सरसों के खेत में यदि बहुत ज़्यदा पेस्टिसाइड डला हुआ है और यूरिया डला हुआ है उस साग से बहुत उत्तम होता है स्वादिष्ट भी होता है तो फिर हमें कैसे पता चले कि उस सरसों के खेत में पेस्टिसाइड नहीं डला हुआ है क्योंकि इस सरसों के अंदर कीड़े आने शुरू हो जाते हैं हलाकि जिस खेत में मैं बैठा हुआ हूँ यह टोटल और गैनिक फार् खेती उस रूप का यह उधारन है हम पूरे देश के किसान भाईयों को भी इसके विशे में हम जागरुक करना चाहते हैं जानकारी देना चाहते हैं तो यह सरसों कहीं भी जो पेस्टिसाइड और यूरिया डला हुआ कि सरसों है उससे कहीं कम खेती नहीं है उससे भी सुन् किसी भी एक एक पौधे को आप देखिए अभी प्राता हकाल की ओस इस सरसों पर पड़ी हुई है देखने में बहुत ही सुन्दर लग रही है पर ओस के बुंदों को छोड़ करके इस सरसों के अंदर आप देखते हैं किसी भी तरह के कोई क्रीमी या कोई जीवाणों इसके अ इसा देखा है कि वहां उस खेट के आसपास जितने भी जो दावाईयां हैं पेस्तिसाइड हैं उसके तुलना में भी वह मजबूत हो करके उनकी जो शेरील का जो उनकी किटानों के रोग प्रतिरुदक शमता है इतनी बढ़ जाती है कि वहां भी वह पैदा हो जाते हैं इस से बन करके कहीं न कहीं हम स्वेम भी रोगी के भागी बच जाते हैं रोगी हो जाते हैं रोग का कारण है वह और देश को भी हम एक शुद्ध शात्विक और बहुत अच्छी खाद्यान की जगह पर कहीं न कहीं हम जहरीली चीज लोगों तक पहुंचाते हैं इसलिए मैं आ यूरियायोंकि पर पशूँ पालें उस पशुवसे दूद मिलेगा उस गोवर से आप की ख्यती भी अच्छी हो जाएगी प्रेप्र करें आप गायों का पालन करें आप बैस का पालन करें आप अपने पुष्वों को घरों में रखें ये बहुत जरूरी है नहीं तो ये जतनी ज़़ा हम Pesticide डालेंगे मैंने देखा है जहां यूरिया और Pesticide बहुत ज़़ा डाला जाता है वहाँ पर भी सरसों के फली में ये सरसों के पत्तियों में बहुत ज़़ा कीड़े लगते हैं तो मैं बात कर रहा था सरसों के साग के संदर्ब में तो सरसों के साग के लिए यह बहुत जो जैसे कि मैंने कहा यह कोमल पौदे होते हैं जिसमें अभी यह कच्चे डंठल होते हैं यह छोटे-छोटे जो पत्ते होते हैं जिसमें चोड़े चोड़े पत्ते आते हैं शुरू में उन पत्तियों का साग बनाया जाता है जिसको सरसों के साग से पूरे देश में हम जानते हैं यदि आप बजार से सरसों को खरीद रहे हैं यदि आपके घर में थोड़ी सी भी जगह हैं सरसों के कुछ बीज डाल देने से सरदी में वह अपने पौधा तयार हो जाता है इस तरह से यदि आप अपने कीचन गार्डन में आप घर की आसवास में लोन में तब भी वहाँ पर ये थोड़ी सी मात्रा में सरसों उगा सकते हैं तो वहाँ आपके लिए शुद्ध सरसों क्योंकि ये देखने में भी अच्छा लगता है सरदी में ही लगबग सरसों होता है देखिए अब सुबह की ओस की बूने पड़ती है तो ये फूल इतने सुंदर सुंदर चमकते हैं इतना अच्छा लगता है देखने में और यदि आप सुबह सुबह निकल जाएं सरसों के खेट में भीनी भीनी इसमें से आती है खुसबो बहुत प्यारी खुसबो आती है देखने में कितना सुंदर लगता है मन कितना प्रसन हो जाता है गास्तम में हरा भरा सरसों के खेट को देख करके आपकी तबियत भी बहुत हरी भरी हो जाती है प्रसन हो जाती है तो ये बहुत ही सुंदर चीज है देखने के लिए भी यदि आपके पार्फ में थोड़ी सी साग को आप पहले गरम पानी से धोएं यहाँ बहुत जरूरी है कि सरसों की साग को आप गरम पानी से धोएं तो बहुत ही अच्छी तरह से इसको पहले धो करके इसके अंदर जो भी विजाती तत्त वहें निकल जाएंगे फिर दोने के था मेशनीति के पंदर एक कल्हक हुआ करता था उसमें लिखा होता था कि शक कि न ईरोगाब धनते तो psych हमारे गुरुजण वो शक Inorn benefici, शक्राद हों करते थे थे उसको काठ करके कभी वो शक रहता था कभी व शौक रहता था तो मुझे बता चला कि बाद में यह शोक नहीं श साग कारण की बहुत ज्यदा साग का सेवन करते हैं तो उस से मलग की अविविध्ही होती है नश्रत रूप से मलग की अविविविध्धि होती है तो साग को भी परला में हमें लेना चाहिए तो सर्सों का जैसे ये वायू कारक होता है तो सर्सों के साग में नश्रित रुप से बनाया जाता है इसलिए उसमें अद्रक डाला जाता है क्योंकि उसकी जो वायू कारक जो दोश है वो दोश का निवारन हो जाए तो बहुत ही अच्छा है यहां सर्सों का साग और कभी कभी सर्दी में जरूर आप इसका सेवन कर सकते हैं इसके अतिरीकत यह सरसों का तेल हम सब जानते हैं यह तेल पूरे देश के अंदर खाने के लिए प्रयोग किया जाता है और मालिस के लिए प्रयोग किया जाता है विवीद रोगों में और और उशदियों का समिस्त्रण करके हम दवाई के रूप में भी प्रयोग करते हैं यह आपको कहीं भी शरी में खाज खुजली है और शरी में तागत को मसल्स को ठीक करना है तो उसके लिए यह आप सरल सा उपाय है सो ग्राम सरसों के तेल में दस ग्राम कपूर को पीस करके आप पूरे सरीर का मालिस करिए उससे तंदुरुस्ति फूर्थी और आपकी मांस्विश्या मजबुत होंगे यह उस तेल को यह आप मालिस करते हैं बालों के लिए तो उससे आपके बाल भी स सरसों के तेल से कपुर मिला के मालिस करने से तुरन जhडने बंद हो जाएंगे हलाएं कि बजार के अंदर सरसों के तेल के अंदर भी प्रियोग करते हैं तो रुषय रुप से आपको भरपूर्विर लाव मिलेगा इसी दरह से यदि सरसों के तेल में थोड़ा सोंठ अद्रक पका करके यदि आप करते हैं उससे मालिस तो उससे जो आपके अर्थराइटिस की सिकायत है दर्द की सिकायत है वह दूर हो जाती है हलाकि पीडान तक तेल हम आश्रम में बनाते हैं दर्द के लिए उसके अंदर भी मूल तिल और सरसों का तेल और बाकी औशदियां होती हैं वह भी दर्द के लिए बहुती लाबकारी है बहुती गुणकारी है जिनको घुटनों में दर्द है जोडों में दर्द है सरीर में द जब वो बिलकुल लाल सुर्ख हो जाए अद्रक और लहसन को वहां से आप उसको छान के हटा दें और बाकी तेल को आप रखिए तो यह आपका दर्द निवारक तेल और लाबकारी तेल है दर्द के रिए सरस्व का प्रियोग कान में कोई भी परिशानी है हमारी हां तो प्रा कान में तेल डालने की वेवस्ता है हमारी संस्कृति की बहुत प्राचिन परिपाटी है और पूराने जमाने में बुढबे में भी लोग बहरे नहीं होते थे आज बहरापन बढ़ रहा है मैं समझता हूं कि यह सरस्व का तेल नियमित रुप से कान में डाला जाए तो जो क कान की व्यादी है कान की जो इनफेक्शन है दूसरी जो विमारियां है उससे भी आप बच सकते हैं और बुढ़ापे में भी आपके कान विल्कुल आपकी जो सर्वना शक्ति है सलामत रहेगे उसके लिए आप सरसों का प्रियोग करिए और सरसों इतना ही नहीं यह सरसों ब भाग सरसों ले लें उसको पीस करके अच्छी तरह से पेस्ट बना करके यह करते हैं आप शरीर की मालिस पक्षघात वाले जगह को तो उससे पक्षघात में पूरा लाब मिलेगा बहुत तूरंद फरक पढ़ना शुरू हो जाएगा सिर्फ सोंट और सरसों इसको इतना बा कि सोंट अजवाइन संधानामक इसको उबाल करके यह आप सिकाई करते हैं यह उससे भी पूरा लाब होगा और यह जो खल है वह पशों के लिए बहुत ही लाबकारी है बहुत ही दूधारू है और खल यह थोड़ा सा डालने खेत में तो बहुत ही और्गेनिक काम करता है आ आप डाल दीजिए किसी भी पेस्टिसाइड की जरूत नहीं है वह आप देखेंगे पहुते कितने जल्दी बढ़ना शुरू हो जाते हैं यह बहुत ही लाबकारी है और जिनको फील पाउं जो इलेफेंट लैग होता है फील पाउं वालों को भी यदि सरसों का तेल और गो गोमुत्र मिला करके मालिस करने से पूरा लाब होता है तो यह बहुत लाबकारी है जो कमजोर बच्चे हैं उनको भी थोड़ा सा सरसों का तेल में एदी संभब हो केसर पीस करके एदी संभब नहीं है तो सिर्फ कपूर मिला करके भी मालिस कर सकते हैं तो विविद रोगों में विविद्व पदार्थों को मिला करके मालिस करने से शरीर निरोग होता है रश्ट पुष्ट होता है बाहर की विमारियां दूर होती है तेल के सेवन सभी यह आपको देता है ताकत डाजिसन सिस्टम के लिए ठीक है आपके जीवन शक्ति को बढ़ाने के लिए ठीक है और यह सरसों आपको भरपूर अलाब देता है आपके जीवन के लिए यह सरसों सिर्फ एक खाद्यान नहीं है यह सरसों वास्तव में एक औशदिये गुणों से भरपूर यह औशदिये प परिचित थे फिर भी हम और शदी की रुप में सरसों का प्रियोग जरूर सुरू करेंगे इनी कामनाओं के साथ कल फिर हम आपके लिए एक और आउशदिये पौधे के संदर्वं में ठेर सारी जानकारी लेकर होंगे आपके बीश तब तक के लिए आप दिजी हमें मिदा हमारे जीवन में जीवन निर्वहन के लिए जितने भी पदार्थों का हम प्रियोग करते हैं जाहे वह अनिन के रूप में हो या ओशदी के रूप में उसका मुख्य प्रियोजन देखा जाए तो जीवन निर्वहन उसका मुख्य प्रियोजन है कहते हैं जान है तो जहान है शरीर जब निरोग होता है तभी संसार के सभी पदार्थ भी अच्छे लगते हैं परन्तु यदि स्वास्थ ठीक न हो तो सब कुछ निरर्थक और व्यर्थ परतित होने लगता है संभवत इसी बात को ध्यान में रखते हुए रिश्यों ने शरीर माध्यम खलू धर्मसाधन करके कि शरीर को प्रथम धर्मसाधन का साधन बताया गया है संसार के अंदर जितने भी उन्नती है संब्रिध्धी है या किसी भी तरह का कारी है शरील ठीक होने से ही ठीक हो सकता है रिशयों ने ओशधी के रूप में अलग से किसी पदार्थ का सेवन के लिए इतना जोर नहीं दिया है जितना की अपने जीवन निर्वहन के लिए भोज्य पदार्थों में सावधानी के लिए विधान किया है यही कारण है कि हमारी भारतिय परंपरा में आहार के जो विशेष्टा है आहार के विशे में जो वैसिष्टे है अभिन्नता है वह पूरे विश्व के अंदर कहीं आपको देखने को नहीं मिलेगा तो आज हम बात करने जा रहे हैं आप मेरे चारों तरफ इस खेट में देख रहे हैं हलाकि आप ये बिना फूल खिला हुआ इस जो यहाँ पाउदा है इस से आप परिचीत है जब फूल खिल जाता है तो आप देख रहे हैं किस तरह से पूरा खेट एकदम हर्याली के साथ में जैसे कि किसी को बहुत सुंदर से विक्ति को सुंदर सी माता या बेहन को जब हरे वस्त्रों में पीले पीले गहने पहना देने पर किस तरह से उनकी सोभा कई गुनी बढ़ जाती है इसी तरह से इस खेत की इस भूमी की इस हरे पौधे के अंदर ये विखरे हुए बहुत सुन्दर से फूल ने बढ़ा दिया है तो यह पहुदा है मेथी का मेथी नाम सुनते ही आपको बिलकुल आपकी रसोई की समर्थी आती होगी जब मा और बहन किसी सबजी में मेथी की छोंक लगाती है तो उसकी खुसबू जो है वह सब को सब के मन को बहुत प्रसन्दा प्रदान करता है वास्तम में मेथी एक ऐसा बहुती उपयोगी उपकारी एक पदार्थ है जो हमारे रसोई में आज भी उसके औशधियो गुणों से परिपूर्ण हमारे रोगों को दूर करने के लिए हमारी प्रतिक्षा कर रहा है मेथी आपको खोजने के लिए बाहर जाने की जरूत नहीं है अपने रसोई में आपको मेथी मिल जाएगी पर मेथी हम दो तरह से हम मेथी का प्रियू कर सकते हैं एक तो हम सब जानते हैं कि मेथी के परांठे मेथी का परांठा जो है बहुत लोग खाते हैं परंत मैं कहता हूँ कि परांठे में बहुत ज्यादा घी से तल करके हमने मेथी के गुणों को भी एक तरह से मेथी पाचक होता है, मेथी सब तरह से हमारे रक्त का शोधन करता है, उसके बाद में भी हमने उस मेथी को घी में तल करके भुन करके उसके गुणों को हमने कम कर द लिक्षा यदि आप बनने के बाद रोटी घी के साथ यदि आप खाएं तो बहुत ही लापकारी होता है वह घी आपके लिए ज्यादा उपकारी होता है आपके शरी को ज्यादा नुकसान नहीं पहुंचाता है और दूसरा उपाए यदि आप जाना चाहते हैं कि परांठे को बिना तले उस घी का हम पूरा सदुपयोग करते हुए देह के लिए लापकारी पदार्थ कैसे बनाएं तो उसका उपाए भी मैं माताओं को बहनों को बताना चाहता हूँ इसका अच्छा सा उपाए है हलाकि पंजवाब हरियाना राजिस्थान में उस तरह से कहीं रोटी बनाते भी हैं या जैसे आटा बनाते हैं उस समय पर घी डाल दें आटे के अंदर घी डाल करके अच्छी तरह से आटे को तयार करके फिर उस आटे की रोटी बनाते हैं तो आप देखेंगे कि जिस तरह से घी से तलने पर वह पराठा बहर से तो देखने में चिकना लगता ह परंतु अंदर उस घी का जो गुण है वो नहीं रहता है घी को ज्यादा तल देने से एक तरह से वह पोईजन हो जाता है उसका जो जहरीला एक अंस आ जाता है तो उससे बचने के लिए और घी का पूरा लापाने के लिए और स्वादिष्ट भोज्य पदार्थ के लिए जब मेथी का परंठा बनाने से अच्छा मेथी के अंदर आप घी लगा करके और फिर उससे आप रोटी तयार करिए यहां तो बात हुई मेथी के परंठे या रोटी के संदर्व में और मेथी का जो गुण है फिर वहाँ आपको कफ रोगों से निब्रिति करेगा जिनको बलगम की सिकायत है तो मेथी के रोटी में थोड़ी सी मात्रा में यदि आप अद्रक डाल दें तो और भी गुणकारी हो जाता है और सबजी के रूप में भी जब मेथी का साग होता है तो जैसे की हमने चर्चा की साग बनाने की वीथी के विशय में जब मेथी लया करके आप उस म पदार्थों के साथ मिला करके हमारे देश में सबजیاں बनाई जाती है वह सब्जी वॉयु शामख होता है जिनको गयाष बनती हैं इंडाइजेशन की सिखायत है उन सब के लिए वह मेथि वह उपकारी होता है तो मेथि की सीजन में जब मेथी उपलब्ध हो तो हमें मेथी का सेवन जरूर करना चाहिए और किसी भी रोग से पीडित विक्ती हो जब हम साग खाने के लिए मना करते हैं जब किसी तरह से वातजव्यादी होती है अर्थराइटीस होता है सरी के अंदर स्वैलिंग होती है या केड़ने की प्रावलम हो सेवन कर सकता है शिर्फ वह ज्यादा मेथी का सेवन थोड़ा पित को बढ़ा सकता है हाला कि हुए पाचन के बाद फित और वायू का ही शमन करता है तो मेथी बहुत झो cię अधकरी है साग के रूप में जैसा के मैने नहीं आभ आपको बताया मेथी से एक लाव-ओर polarized होता है या किसी तरह से पिंडलियों में दर्द है घुटनों में दर्द है उनके लिए भी मेथी बहुत उपकारी है मेथी का साग को आप ले करके उसको इस्टिम में इस तरह से करें कि आप जैसे नीचे से पानी रख दें उपर एक छन्नी रख करके उसके उपर मेथी को डाल दें और नीचे से अगनी से इस्टिम से यानि कि पानी की उपर अलग बरतन में छन्नी में रखी हुई जब अधिपकी मेथी हो जाए और उस वो गरम-गरम जितना आप सहिन कर सकते ह गरम गरम अपने सूजन वाली जगह पर दर्द वाली जगह पर बांद करके पट्टी बांद कर सो जाईए आप देखेंगे रातो रात में आपको पता भी नहीं चलेगा मेथी से किस तरह से सूजन खतम हो जाती है और दर्द गायव हो जाता है अत्यंत शोथ और पीड़ा नि मेथी दर्द के लिए और सूजन के लिए यह तो बात हुई मेथी के साग की और मेथी के साग को यदि बहुत बारिक पीस करके यदि लगा लेते हैं चेहरे पर तो उससे जो चेहरे की कांती है वह भी बढ़ जाती है और चेहरे की खुसकी भी दूर हो जाती है तो उसके लि करने से भी चेहरे की कांती इससे बढ़ेगी तो बहुत ही लाबकारी है अब हम बात करते हैं मेथी के दाने मेथी का दाना भी जैसा कि मैंने कहा हर घर के रसोई में हैं हमारे पूरवजु को पता था आज भी हमारी जो माताएं बहने जब कद्दू की सब्जी बनाती है जिसक कि वहां वायू कारक होता है तो वायू के समन के लिए मेथी का छोक लगाया जाता है तो किन-किन पदार्थों में मेथी का छोक लगाना है यहां हमारी माताओं बहनों को बखुवी परमपरा से पता है इसी को ही बोलते हैं परमपरागत ज्ञान इसी को ही बोलते हैं और ये जो पीजा बर्गर की वजह से कहीं हम अपनी सांस्कृतिक जो हमारी विरासत थी उसको भी हम भुला रहे हैं खानपान की जो परंपरा थी आज विक्रित हो रही है हमें समय रहते ही उन चीजों के प्रति जरूर जागरुक होना चाहिए मैं ऐसा मानता हूँ यहां बहुत ज़्यादा जरूरी है और जहां तक बात रही मेथी दाने की तो यहां डायविटीज के लिए भी बहुत उपयुकत है जो डायविटीज के पेशेंट हैं उन लोगों के लिए यह बहुत जरूरी है कि वो रात को एक देड़ चमश मेथी चा से ठीक रहता है और जिनको अर्थराइटी से उसके लिए लाबकारी है तो अर्थराइटीज के रोगी और जो डायविटीज के पेशेंट हैं यह दोनों ही लोग रात को मेथी को भीगो करके प्रातहकाल मेथी के दानों का सेवन करें और उससे आपको पूरा लाब मिलेगा भीगोने के बाद में जो इसकी उश्न प्रकृती है वो प्रकृती भी परिवर्तित हो जाती है वह आपको ज़्यादा गर्मी नहीं करेगी आप सब जानते हैं जो अर्थराइटीस के रोगी होते हैं हमारे हाँ परमपरा से सरदी में मेथी के लड़ू भी खिलाए जाते है मेथी उसके लिए बहुत ही उपकारी है बहुत गुणकारी है इसी तरह से जो हमारी माताएं और बहने जो delivery के बाद में जो काढ़ा उनको पिलाए जाता है उसके अंदर भी मेथी और अजवाइन मिला करके दिया जाता है डिलिवरी के बाद में तो वो सब infection और swelling खतम हो जाती है और अंदर किसी कारण से कोई भी oberage uterus में गरभाश आदी में कोई विकृती रह गई हो तो वो भी दूर करता है तो मेथी को माताय बहने को भी बच्चा होने के बाद में जरूर देना चाहिए खाद्दे की रूप में भी भीगो करके भी या जो भी काढ़ा उगर उनको पिलाय जाता है उसमें मेथी को जरूर दिया जाता है और शर्दे स्वामी जी का प्रसिद धनुस का लगबग हम सब देशवासी जानते हैं जिनको शायटी का प्रॉलम हो चा अर्थराइटिस का हो चा मेस्कुलर प्रॉलम हो हल्दी मेथी और सोंट का पाउडर हल्दी मेथी और सोंट बराबर मात्रा में इदि आप पाउडर करके रख लेते हैं और एक एक चम्मत सुभर शाम लेते हैं तो शायटी का प्रॉलम हो, चा अर्थराइटिस का हो, चा मस्कुलर प्रॉलम हो सभी चीज में मेथी अत्यन्त गुनकारी है बहुत ही लाबकारी है उसके लिए आप मेथी का प्रियुक करके भरपूर लाब पास सकते हैं तो एक मेथी के बहुत अनेक गुन है और उशदी के रूप में आप निर्विवाद रूप से इस मेथी का सेवन कर सकते हैं और जो आपके सरदी जुकाम उगर है मेथी को रात को भीगो करके उसको अंकूरित करके आप जैसे भोजन के साथ में भी थोड़ी मेथी नियमित रूप से ले सकते हैं उसको लेने से जो आपके सरदी जुकाम उगर है वो भी खतम हो जाएगा और मेथी का एक और प्रयोग है मेथी को भून करके जब बिल्कुल लाल हो जाए उसको पाउडर करके आप दूद में थोड़ा सा डाल करके भी प्रतिधी नीदी आप ले लेते हैं तो उससे दूद हजम हो जाएगा दूद डाजस्ट हो जाएगा इससे आपकी जो पाचन प्रक्रिया है वो ठीक हो जाएगी और ग्यास नहीं बनेगा और कौफी की जगह मेथी को भून करके यदि आप डालते हैं दूद के अंदर तो वह स्वाद भी आपको मिल जाएगा आप इसका प्रयोग करके देखिए मेथी को भून करके पाउडर करके आप डाले दूद में फिर पीजिए तो जिनको दूद हजम नहीं होता है दूद का पाचन नहीं होता है उनको भी दूद पाचन होने लगेगा यह बहुती लाबकारी प्रयोग है और इसके अतिरीक्त जो है मेथी को जिनको सर में बहुत दर्द रहता हो उन सरदर्द के रोगियों को भी आप मेथी को रात को भीगो करके प्राता हकाल मेथी आप प्रति दिन सेवन करते हैं तो इससे माइग्रेन में भी पूरा लाब होता है जिनको कफ और वात रोक के उजह से सर में दर्द हो उन रोगियों को हुई इस तरह से मेथी का सेवन जरूर करना चाहिए तो आज से हम पूरे देशवासी से आहवान करते हैं मेरी माताओं वहनों से विशेश क करके जितना संभव हो सके अपने रसोई में जो आपकी मेथी है उसको सिर्फ खाद्यान के रूप में नहीं सिर्फ भोजन के स्वात को बढ़ाने के लिए नहीं अपीतु एक औशदी के रूप में भी आप स्थान दे दें और पूरे परिवार को स्वस्त और निरोग रखन आईए आप देखेंगे कि मेथी एक बहुती दिव्य औशदी है एक चमतकारिक औशदी है एक सद्य प्रभावशाली औशदी है और सबसे बढ़ करके मेथी आपके घर में सहजता से उपलब्द है तो आईए इस मेथी का प्रयोग करके इस देश को निरोग बनाने का जो मह अभियान है उसके अंदर एक और कड़ी जोड़ें तो इन्हें शब्दों के साथ फिर कल हम आपके लिए और भी ज्यान वर्धक जड़ी बूटी आईरुएद और बनोसधियों के रहस्यों को ले करके उपस्तित होंगे आपके बीच इस दुनिया के अंदर जितने भी पदार्थ हैं चाहे वहां हम अन्न की रूप में चाहे फल या किसी भी साग सब्जी की रूप में हम जो ग्रहन करते हैं वहां सभी पदार्थ शास्त्र में आउशदी की रूप में गिने गए हैं अन्नम वई प्राण हैं अन्नम वई आउशदी इसी तरह से आउशदी जितने भी द्रभ्य हैं वहां प्राण हैं और जीवन देने वाले द्रभ्य हैं वहां सब आउशदी द्रभ्य हैं तो आज अभी जहां पर मैं बैठा हुआ हूँ आप देख रहे हैं हलाकि जब छोटी स्थीती में होता है तो यह इसकी पत्तियां होती है यहां जो पूरा जो खेत है वहां इसी से भरा हुआ है इसको बोलते हैं पालक पालक का साग भी आपसाइद देश के हरक्षत्र में रहन वाला भारती वेक्विझे जरूर जानता है तो पालक पिनेच जो इंग्लिस में जिसको बोला जाता है पाल प्रा इसको सेंस या जात रहा है और नीश्चीत रूप से आज भी सबुझियों तो सर्वपरी है बाकी सब्जियां रित्ँ अनुकुल में रित्टु के हिसाब से मिलती है हरी सब्जियां विशेश करके पर तो पालक लगबग बाहरो मैना पुरे देश में प्राप्त किया सकता है और खाया जाता है जहां तक बात रही कि आइरन बढ़ाने की बात हो तो हम पालक को याद करते हैं कि ऐसा माना जाता है कि पालक के अंदर बहुत ही जदा आईरन की मात्रा होती है इस से हिमोगलोविन बढ़ता है यह बात काफी सत्ती भी है वैसे तो नीति शास्त्र में लिखा हुआ है कि शाकेन मलवर्धन ते शाकेन रोगावर्धन इस तरह से वड़न है कि मल को बढ़ाने वाला और रोग को बढ़ाने वाला साग होता है हलाकि सरसों का साग या दूसरे साग ज़्यादा मात्रा में लेने से नुकसान भी करते हैं परन्तु पालक का साग नुश्यत रुप से बहुती लापकारी है बहुती गुणकारी है व तो उसको पहले काट करके फिर धोती हैं उस जगा पर हमें ऐसा करना चाहिए कि इन पत्तियों को तोड़ करके पहले अच्छी तरह से तोड़ करके फिर हम इन पत्तियों को धोएं अच्छी तरह से धोएं और यही थोड़ा सा गुनगुना पानी से धोया जाए तो बहुत ही गुनगुना पानी से धो करके फिर इसको बाद में पानी जड़ जाए तो काट करके प्रयोग करना चाहिए एक तो ये धोने के संदर्म में जो हमारे हाँ गड़वड़ की जाती है और दूसरी बात हम देखते हैं हमारे हाँ जब सबजी बनाई जाती है तो कई बार आपने देखा होगा कि पहले पालक का साँग बना दिया उसको निचोडा निचोडने के बाद में सबजी बनाई जाती है आप निश्यत रूप से इसमें गलती करती हैं मेरी माताएं बहने जो भी इस तरह से करती हैं, क्योंकि यह आपने पहले इसको निचोड दिया, तो इसके जो तत्व थे, जो इसके अंदर जो वेटामिन सोगर जो चीजें थी, इसके अंदर जो आइरन था, वो तो अपने काफी इसके अंदर से बाहर निकाल दिया, तो उससे जो इसकी के साथ आप आलू, पालक या दूसरे भी बहुत तरह के पालक के साथ वेंजन बनते हैं, तीसरी बात कि हमारे हाँ, प्रायह बहुत जगह पर जो सिवरेज का पानी है, जहां पर गंदगी का पानी है, उसमें लगा हुआ जो साग है, उन सागों को मैं समझता हूँ, कि हमें नहीं सेवन करना चाहिए, जो लोग शहरों में रहते हैं, उनको तो पता नहीं चल पायागा, कि वो साग कहां से आया है, तो मैं समझता हूँ, कि ऐसी स्थानों पर, ऐसी स्थीती में, हमें उन चीदियों से थोड़ा बचना चाहिए, कभी-कभी, क्योंकि इन साग के अंद करके, हलाकि पालक के अंदर अपने आप नमक बहुत होता है, फिर भी थोड़ा नमक डाल करके, उसको आप धोएं, फिर साधे पानी से धोएं, इस तरह से करने से, जो पालक के पत्तियों के बहर भी, कोई भी चीद चिपका हुआ है, किसी भी चीद का असर है, तो वह समाप प्रार्थना है, क्योंकि रसोई जो घर है, वो आपके हाथ में होती है, और पूरा स्वास्थे का राज आपकी रसोई ही है, इसलिए मेरी माताएं, हमारी बहनों से मैं गुजारिस करूंगा, प्रार्थना करूंगा, ये निश्चित रुप से आप रसोई को सुधारें, त इस तरह से घर को चला सकती है, तो इसलिए जरूरी है कि भोजन के संदर्व में, जिस तरह से मेरी माताएं बहने, अलग-अलग वेंजनों को बनाने के लिए, स्वाद के लिए, बहुत तरह से पुरुशार्थ और जानकारियां इकठी करती रहती है, इसी तरह से उन पदार है, टमाटर है, इसके लिए हमें क्या करना है, कि आप गरम पानी में नमक डाल करके अच्छी तरह से उसको मसल मसल करके आप धोले, तो मैं समझता हूं कि उसकी जो तत्म है, जो विकार है, वो निकल जाएगा, और बाकी फिर आप उसको छिलके के साथ में बना सकती है, मन का पानी से नमक डाल करके गरम पानी से धो देने से साफ हो जाता है, तो उस चीज को हमें हटाना नहीं चाहिए, इसी तरह से फल आदे की विश्य में भी कोई खाने की चीज है, आपने नमक के पानी से धो रिया, तो हो सकता है, वो नमकिन हो जाए, उसके लिए नमक के पानी स साधे पानी से धो दें तो उसके जो विकार है जो उसके अंदर कोई भी किसी भी तरह का कोई भी जीवानू या किसी भी तरह कि कोई भी वेक्टिरिया हो वह उसमें से खट जाएगा खतम हो जाएगा यह वेक्टिरिया रहित करने का एक सरल सा उपाय है किसी भी खाद्य पदार्थ को तो आप इस तरह से उसको पहले सोधन करें शोधन करने के बाद में उसका आप प्रेव करें तो मैं बात कर रहा था पालक के संदर्व में तो पालक के लिए भी यह आप विशेस करके ध्यान रखें यह बहुत जरूरी है आपकी थोड़ी सी सावधानी आपके घर के स्वास्ते को बना सकता है और थोड़ी सी असावधान को बहुत ज़्यादा ओवर ब्लिडिंग होती हो उनकी लिए पालक एक आउशदी है पालक का रस निकाल करके आप लगभग 20-25 एमल पालक का रस और एक सेव का रस सेव और पालक का रस इरिया आप नियमे तरूप से पीते हैं तो जो एनेमिक हैं हमारी माताएं बहने उनका हिमोगलोबिन बढ़ने लगता है हमारे देश के अंदर एक बहुत बड़ी समस्य है एनिमिया की रखता अलपता की तो उसको दूर करने के लिए यह बहुत ही एक अच्छा और सरल और प्रमानिक उपाय है हां जो मेरी माताएं मेहने गर्वीनी है क्योंकि पालक थोड़ा सा तिक्ष्ण होता है इसलिए गर्व अवस्था में त्यदा पालक के रस का सेवन नहीं किया जाता है थोड़े कम मात्रा में पालक को फिर भी ले सकती है जब 5-6 मेने हो जाएं जिनको किसी भी तरह के जैसे धातुरोग है धातुरोग में प्रमेह की विमारी में भी जो पालक तक लगातार नियमित रूप से पालक का सेवन कर सकते हैं इसी तरह से जिनको पत्री की सिकायत है वो पालक को जड़ से उखाड करके इसको धो करके आप बिल्कुल अच्छी तरह से सीलिबे कूट करके रस निकाल करके 20-25 सेमल प्रती दिन जिदी पालक के रस को पिला दिया गाल स्टोन है, स्टार्टिंग के स्थिती है क्योंकि इससे एसिड भी कम होता है तो उसमें भी इससे लाव होता है परन्तु जो लोग बड़े-बड़े दावे करते हैं कि बड़ी-बड़ी हमने पित्ताश्य के पत्रियां निकाली उसके संदर्म में एक बात जरूर निव कर देता है उसको घुल करके पुना हुव पित्ता की रूप में बाहर निकल करके आ जाता है छोटी पत्री होने पर बहुत ज़्यादा स्टोन होने पर हम उस विशे में निश्यत रूप से यह नहीं कह सकते कि उपत्रियां सब खतम हो सकती है और तीसरी चीज जिनको कब्ज है उनकी लिए पालक रामबान है बहुत एक अच्छे औश्रदी है यह आपको दस्त लगते हों बार बार जिनको मोशन जाना पड़ता है उनको पालक का सेबन नहीं करना चाहिए एक भाई कहने लगे कि आचार जी हमने तो जो है पालक का सेबन किया फिर भी बीमारी बढ़ लगे वास्ते में जिनको दस्त है उनको पालक से बचना चाहिए जिन लोगों को आतों में अलसर हो अलसर में क्योंकि पालक थोड़ा तिक्ष्ण होता है ज्यदा आयरन की उज़से शायद मैं समझता हूं कि अलसर के रोगियों को पालक नुक्सान करता है तो जिनको आतों म वास्त में जितने भी साग है उनके लिए बहुत ही उत्तम पालक का साग है और पालक का एक और गुण है जिनको गल्ये में गड़ बड़ी है तो कुल्ला के लिए गरारे करने के लिए भी आप पालक के पाने का प्रियोग कर सकते हैं पालक को आप उबाल करके नमक डाल करके उ उससे आपका जो है खराब गला ठीक हो जाएगा पालक का रस बहुत लापकारी है बहुत गुणकारी है इसी धरह से पालक का रस निकाल करके यह आप हर्षव पर धीरे-धीरे माली क्स पीस करते हैं तो इससे नश्वल-ग्लो डूश्र हो जाएगा तो चेहरे की कांती के लिए भी पालक को पीस करके आप चेहरे पर लगा सकते हैं उसके रसकोखे बहुती लाबकारी है तो ध्यान रिख को हमारी साग सब्सक्रास्व धारत है वह बहुत प्षदिये गुणों से बहुती भरपूर हैं, बहुती लापकारी हैं, तो हम इनके गुणों को खतम ना करें, तल करके, भून करके या बहुती ज्यादा मिर्च मशाला डाल करके, तो हम प्रयत ना करें, कि जितने भी खाद्धे-पदार्त हैं, उनको प्राकृतिक रुप से ही हम से बन करें तो हमें ज़्यादा लाग मिलेगा ज़्यादा उससे हमारा जो स्वास्थी है वह ठीक रहेगा हालांकि पश्चिमी देश्व के अंदर आज भी उबाल करके खाने के जदा रिवाज है हमारे ज़्यादा तल्ले भुन्निकी परंपराएं हैं क्यों कि हमारे जि विशेष्ता विशेष्ता ही बनी रहे वो विविदता हमारे रोग का कारण ना बने विमारी का कारण ना बने और हम कहीं खाद्य पदार्थों को जहरीला ना कर दें इसके लिए हम ध्यान रखें और जिनको पेशाब खुल करके नहीं होता है जिनको पेशाब में जलन होती हो जलन के दो जलसेखन यहाँ जैसे आप बहुत ज़जादा परिशान हों तो पालक को कूट करके, रस निकाल करके आप पिएं इस से पेशाप की जलन भी खतम हो जाएगी और पेशाप भी खुल करके हो जाएगा यहाँ बहुत ही लापकारी है क्योंकि यहाँ बहुत मुत्रल है और पत्री जैसे रोग के लिए यहाँ बहुत ही कारगर है आपने पालक की सब्जी तो खाई होगी एक और इसका बहुत ही अच्छा उपाय है कि पालक के रस को निकाल कर आट-दस चम्मच रस में थोड़ी पूशन होती है फिर भी बहुत अच्छा आपको लगेगा तो पालक का सरवत आप पी सकते हैं वहाँ पालक आपके रक्त को बढ़ाएगा आपको तागत देगा और गर्मी से भी बचाएगा पर ध्यान रखें कि सब्जियों को हमें कैसे दोना है कैसे साफ करना है कैसे पका करें और अपने जीमन को निरोग और निरामय बनाने के लिए हम प्रयत्न करें हमारे रिशियों ने आज से हजारों वर्ष पहले इन पदार्थों का अउश्दी के रूप में वर्णन किया है भाप्रकास निघंटू है हमारे चरक्त शुश्रुद है इन सभी ग्रंथों में इनका बहुत वर्णन किया गया है तो आईए आउश्दी के रूप में इन पालक जैसे पदार्थों को भी हम जाने इनके गुणों से और आपके घर में उपलब साधन है उन साधनों से अपने रोग को दूर करें यही हमारा लक्ष है यही हमारा उद्दिस है और भी बहुत सारी जानकारी लेकर हम होंगे आपके बीच तब तक के लिए आप मुझे दीजिए विदा